अब बेटा आपने रहे के कुछ बैक एक्साइज के कोश्चन बैक एक्साइज में से आदे के कोश्चन मिरर के थे वह कवर अब बचे होई लेंसे वाले वह भी कवर अब कर लेते हैं तो यह रहे करके देखो तोटा फास्ट इसने भी हैं वैसे तो ग्लास ही होता है लेकिन यह जिसमें से लाइट पास कर जाएंगी वह हो सकते प्रभी इंवे से विच वन ऑफ दा मटिरियल कैंनोट वी यूज तो मेक आप लैंस अब इंवे से एक ही बोलने हैं तो यह होगा यह नहीं यूज किया जा सकता वाटर प्र आशिक को भी अशिश को भी अशुवेख लूटर सकता है कि यह पास को इसे दो यह सकता है तो इस मैं से इन यह वं सकता है यह नहीं कि यूज कर दो रिक्टन ही है अगला सवाथ चलते हैं अगला सवाल क्या रहा है जी वे शुटन और प्लेंशक विल बनानी है यहां पर वही है कि इमेज ऑफ ता सेम साइज ऑफ ता अबजेक्ट तो यहां पर पढ़ना चाहिए तो पनते ही है को निकल वाली बात नहीं है अगर आपने स्मॉल लेटर करते हैं तो आपको उसको क्या करना पड़ेगा करना ही नहीं होता इसलिए कंकेव तो लगी नहीं पर देखने नहीं कुछ देना चाहिए कंवेक्स लेंस ही लगना चाहिए तो विच ओप फॉलेंस प्रेफर दो यूज़ वाइदिंग प्रेफर दो जितनी लेंस की पावर जाता होगी उतना ही वो जादा बढ़ा कर दिखाएं तो जाना पावर का यूज़ करो अप्यूंक अपने मास्क ऑप्शन में दो तो कंवेक्स लेंस हैं इक की फोकल फचास ते रखी है दूसरी की फोकल लेंस की तो इसमें से यह आंसर बन जाएगा कंवेक्स लेंस जिसकी फोकल लेंस अब फोकल लेंस करने के लिए हमें सी आप्षन पर पड़ेगा चाहिए यह वह वह इंप वह नहीं है अगली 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 अग्ले वागे लिए विए विए वान आफ वाट अपक्र लैक पेपर से भाट इन बिल्स ने प्रडूस्ट आप्लीट इमेंज और अपने आप करना पड़ेगा आट एक्सप्लेइन यौर ऑप्जरेशन एक्सपेरिमेट आप अपने आपकर के देख लेना आप संचो कि आपके वासी मिरर है ठीक है है यह मिरर हां कि दिनकेव मिरर्र जासे मुझा जाए समधिए बाएं कि आदा तोड़ दो आतीरो और शु तो नीचे वाला पॉजिशन भी अपने आप में कम्प्लीट लैंस से पूरी में बनाएगा अब इसमें तोड़ा नहीं है वो कह रहा है कि अगर आधे में ब्लैक पेपर लगाते जाएगा तो इसका अंसर आएगा बिल्कुल बनाएगा क्यों नीचे उसको क्या करते हैं अब यहां पेड़ा पड़ा हुए इसकी इमेज बनाने के दो रेते हैं दो जीना हिस्ते दुनिया वर की रेज चलती है अब इससे तो रेज दर भी जाएगी यह भी जाएगी यह भी यह भी पहुत तने के जहां पर भी मेज बनती हैं वान तो यहां बहुत रही हैं तो इससारी सारी रेज रिफ्रेक्ट हो होकर निए पहुँचनी है उत दिवह पहुंचनी है पॉर रही दो प्शे अग्वाना फार्ट कवर दिया जाए अकर पर आप आप कर दोगे तो यह वाले नहीं पहुंचेगी अब यहां तक का पहुंचेगी अगी अब थीक के कोई निकत नहीं है इमेज नीचे वाली रेज ने इमेज बना देनी है तो आपका आशर है तो इसका आंसर तो है यह विल्कुल बनाई कोई दिक्रत वाली पाद नहीं अब फर्क कहां पड़ेगा फर्क सिर्फ इसकी ब्राइटनेस थोड़ी काम हो जाएगी पहले उपर नीचे वाली में इमेज बनानी है थोड़ी ब्राइटनेस कम हो जाएगी थोड़ी क्यों देखो तो आदी रह रहे हैंगी क्योंकि हाँ अगर कर तिया तो ब्राइटनेस इसका कहते हैं ने कर देखिंगहरा करां इसको अगले सबाद पर नेक्स कोशिन पर ने लेंद एक ऑबजेक्ट 5 सेंटीवीटर इनलेंफ एक अबजेक्ट है वेटा 5 सेंटीमेटर इनलेंफ इसकी अब क्या वाट यूज किया कंवर्जी अब यार कंवर्जीं लेंस का मतलब कैसा लेंस है कंवेक्स लेंस ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी दिर की हैं वाट सेंटीमेटर इस है 25 सेंटीमेटर अवे कितना है 25 सेंटीमेटर अब हमीशा कैसा लेना होता है नेगरी लेना होता है लिए नेगरीशन साइड नेचर क्या में क्या करना है रे डाइग्रम भी ड्रॉ करना है ओके देखो जी यू कितना है वाइनस फोकल लेंद कितनी है 10 तो पेटा अगर फोकल लेंद 10 है तो 2F कितना आएगा 20 रखा कहा हूँ है 25 पे तो सिर्दी जी बात है कहां बढ़ा हूँ है ब्यॉंड 2F पढ़ा हूँ है अगर थी इंवार्टेर बननी है इंचर लिख देते हैं यह पार तो इस बनेगी तो एंड बिट्विन एफ एडट वियाद होगा बिट्विन एफ हैंड तो एक पनी बात नहीं है उसमी दोला क्या बना के दिखा और अबना कि दिखाओ तो यह क्या हो आज कर देखाओ है आपका थोड़ा मार्की कर लेनी पड़ेगी यह आपका और टिकल सेंटर यह ओगया फोकस कितना देर रखें दर सेंटिमीटर आपने अब कर दख लिए यह कहां पर है वी सेंटिमेंटर रखना पर इसको पच्छीस पर रखना तो यह हो गया आपका ऑब जैक्ट कर पड़ा होगा है 25 सेंटिमेटर यह जो पॉइंट है का पर पड़ा होगा है 25 अब इस पीसे यहां पर दर सेंटिमेटर पर एक रहे कैसे जानी है पैर पैर वता से फोकस दूसरी यहां से से वेस्ट होते हैं वह यहां चरह जाएगी इमेज कुछ यहां बन जाएगी यहां पर नगाएगा इसका कुछ इस टाइप का पर ने बनेगा यहां पर रे डायाग्राम बनेगा ओके जोड़ा ने किया तो तो फिर देखो इसको सॉल्ट भी करना पड़ेगा जी तो रोंगा अगें वान पाइऊ-प्लस वान बाइदी किसके एकपल वेठा वान वाय एफ के ओके यह मद्धे का वान पाइदी इस इकल टू वान वाय एफ पितना दिख ए प्लस टैने और यू तो कैसा लिना उता है नेगेटिव नेना होता है माईनस थो एफ्टी बन रहा है तो वान वाय वी इस इकल टू एफ्टी रख लेते हैं तो टैन फाइन माइनस थिक है टीडिव टू जाओ ठीक है यह बच नहींगा आपना वान वाइट इसके एकपल पाइद तो कितना हो गया थी थी बाएफ फिफ्टी वीग इसके एकपल आगया इसके बाइद भाइद निए तो तो टीवाज़ा टीव अगर ने करता हूं तो ट्री माज़ा ट्रीट वर्ट जाएगा शिक्स जाप प्लस फिर पंटी बचेगा शिक्स इसक्स एक तो यह दस है यह जबन रही है तो सही जारा है हम यह आगी आपकी चिक्वाज़ चरहा है तो मेंगनिफेकशन किसके एकपल होती है एक्स आगए यूट चुछ किसके एकपल आना चीकिए वी एक्वाज आगया है भी है आपका 16.66 U किसके एक्वल है minus 25 H1 किसके एक्वल है 5 के एक्वल है ये कड़ जाएगा 5 उट जाएगा तो H2 will be equal to 16.66 divided by 5 16.66 divided by 5 तो इसको calculate करके देख जाते हैं exactly कितना जाएगा 16.66 divided by 5 16.66 divided by 5 16 16.66 divided by 5 तो इसको जाएगा 3.332 तो आज़र भी 3.3 अगड़ आपते हैं नेक्स पॉस्चिन पे नेक्स पॉस्चिन आपका स्क्रीन पे आई रहे क्वेश्चन अबर 11 पड़ो जिसको द्यान सी कहाँ आएगा यह लेंस तो फोकल लेंस 15 सेंटी मिट्र लेंस कैसा रहे हैं वी इवन है वी इवन है हाव फार दा अब्जेक्ट इस प्लेस फॉम दा लैंस क्या मांग लिया उसने यू मांग लिया हाव फार अब्जेक्ट इस प्लेज यादि वियां टू फाइंड डा वैली ऑफ यू और डियाग्राम भी बलाना है अपड़े इसके एक पॉइंट है तो सबसे एक आसमार जो कंकेल बनाता है अगर वर्चुल में बनेगी तो उसके उसी साइड पर बनेगी तो हमें वी क्या पर देखे लिए चाहिए था नेकितिव कंकेव या लेंसे जब वर्चुल वे जुनात्य विटा सेंसाइड पर बनती है तो उसके वी क्या होती है तो फी पॉस्ति होती है तो फ माइनस 15 वी किसके एकवल माइनस 10 सेंटीमेटर के एकवल ओके जू हमें क्या करना है को दिखर फ दिखर माइनस सब्सक्राइब इकर उसका हो सेंटीमेटर करना हूँ की प्लेटर माइनस यहांतो फाइप दिखर आउं फंद्रा मेनस यह जेगा प्लस द आए खा नोम इन भार यू इसके एकोड़ा गया थी एकर में तरटीमिटर कर दो इसका हो से आप और डिया इगा है तू तो उदर से 10 सी जा ओके यह माइनस वाइन वाइन यू किसके एकवर आजाएगा वान वाइन 30 विए विए इकल तो माइन तो यू किसके एकवर आगया माइनस 30 के मतलब इमेज चाहां पर बढ़ा हूए से 30 सेंटीमेटर की दूरी पर पढ़ा हूए एक चीज और बना देते हैं को दिक्कत वाली बात नहीं है लेंस कौन से था कंकेव बंग्या कंकेव यह क्या होगा इसका प्रिंस्पल एक्सिस यहां पर इसकी फोकल लेंग कितनी ले लेते हम 15 पंद्रा है औब्जेक्ट कहां पर पढ़ा हो आगया थर्टी पर अब्जेक्ट क्यां पर होना चाहिए था एभी ठीक है कि इमेज मना नहीं नहीं है चीजिए कम से कम दो रहें यहां से पैरलल और पैरल्ल्ल कुछ ऐससे डाइवर्ज होगी करकेव होता है कि कहां से पास होती है नजराएगी फोकस से दूसरी होगे वर्टुल को ए ररेंट कि करके बनीजट कैसी है अगतना यह सी अब कर दो बैस है और बहुत अगया अगली बात लेंटो पावर माइनस टू पॉइंट जी रोग्तोर फोगलेंट कर नहीं है आपको पते है पावर किसके एक्वल होता है विटा तो एक इसके एक्वल होगा गया वनवाइट भी हो के जी वन डिवाइड़े पावर किसी दिए सब्सक्राइब करें लेकिन इसको आप 50 सेंटीमीटर भी लिख सकते इस माइनस 50 सेंटीमीटर या 0.5 मेटर वाट टाइब ओफ लैंस नेगेटी फोकल लेंट वाला है तो कैसा हो गया सब्सक्राइब किया है इसकी पावर कितनी है प्लस 1.5 अब प्लस का मतलब कैसा है दोग्टाइब गिभाट या अजिए पावर दे रखा वोल्र दे रहा है तो फोकल लैंट वटा है वांट वांटीमाट वांट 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 च्छिक्ट तो exactly अगर मैं इसको गालगर दने की कोशिशिक दो तो 1 divided by 1.5 तो 1 को अगर मैं किसे डिवेड़े कर दो 1.5 फे कितना रहेगा 0.666 it will be 0.666 तो बेटा 1 को 1.5 से डिवेड़े गया तो कितना अगया 0.6666 सब्सक्राइब करोगे तो 66.6666 66.670 ले सकते हो आंसरी सेंटीमेटर आंसरी मीटर तो कैसे लाइन से भोगी बना दिया और कितनी आनी थी वह भी बेड़ा डिसकर सपनी होगी ओके तो यह हो गया अपने सारे के सारे कोश्चन ने रिखार से कबर अब कराई दिये यह भी हो गय जब घोड़ा और इससे पहले जो भी है तो सारे कोश्च में वीटिए तो संपने स्केमें चिए हैंके उस Ouais confronting के उसन में पहले अहुआ है। इसलिए आपने से रिफ्लेक्शन के करवा दिए अब तो और इख्ञेक्शन वहां पूइब में एक अठियाने के और नेक्स्ट स्लेक्टियु करने वाले। तो एक पॉइंट बार बार पार पहले भी गैशता हूं फिर से बोलता हूं कि अगर आपको गोड़ एक्जाम में बढ़िया नंबर लेकर आने हैं तो आपको एकी बुक पर विश्पास करना पड़ेगा कौन सी बे एंसी एर्टी 10 तो या 12 तो कौन सी बुक करनी है एक एक जाम्पलर प्रोब्लम में अगर आप एक पूरी कर जाते हो एक या क्पड़नी है टेक्स्ट भी पड़ना है थियोरी भी पड़नी है सारे के सारा चोटे बढ़े सारे कोशन कवरब करने हैं इंटेक्स कोशन होते हैं पिर उसमें कुछ कि सॉल्ड एक्जांपल्स होते हैं ठीक है उसके बाद एक्साइज करनी है और सबसे इसके बच्छे और इसके बच्छे हों अगर आपने एक वीडियो में क्लास के लिए एक्जांपलर कोशन लेकर आरें अब तक लिए बटा थैंक्यू वेरी मच्छ यह कोशन करके रखो तोड़े रिवेशन करो ताकि एक्जांपलर कोशन बढ़ी अश्री केसे हो जाएं ओके बाए टाटा थैंक्यू